हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel Rudra nursing express में हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज का हमारे important topic first stage of labour होगा, जो कि ओबीजी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक को समझने से पहले हम लोग समझेंगे कि लेबर क्या होता है, लेबर के कितने स्टेजेस होते हैं। First stage of labour में तीन फेज होते हैं, जिसको हम latent phase, active phase, transition phase कहते हैं। तो इन फेज को हम अच्छी तरीके से समझेंगे। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा लें ताकि आप सभी को हमारे नर्सिंग से रिलेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। यदि आप इस वीडियो का pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप लोग व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लें, फॉलो कर लें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए टॉपिक को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे डेफिनेशन क्या है लेबर की। तो labour may be defined as rhythmic contraction and relaxation of the uterine muscle. ठीक है, क्या कहना चाहता बच्चा, याद रखिए जब आपकी यूट्रीन मसल्स में रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन यानी कि संकुचन हो, रिदमिक का मतलब क्या है, एक के बाद एक के बाद, मतलब एक निश्चित ड्यूरेशन में, ठीक है, और रिलैक्सेशन हो, क्या हो, कॉन्ट्रैक्शन हो, फिर रिलैक्सेशन हो, कॉन्ट्रैक्शन हो, रिलैक्सेशन हो, एक निश्चित ड्यूरेशन में, ठीक है, कहाँ पे, आपकी यूट्रीन मसल में, with progressive effacement and dilation of the cervix. और जब ऐसा होता है बेटा तो क्या होता है, आपका जो सर्विक्स होता है वो कैसा होने लगता है, इफेसिमेंट होने लगता है। इफेसिमेंट का बच्चा मतलब क्या होता है, थिनिंग यानी कि पतला होने लगता है। और डायलेशन, डायलेशन का मतलब क्या होता है, डायलेट यानी कि ओपनिंग, जो हमारी सर्विक्स है वो हमारी ओपनिंग होने लगती है, ओपन होने लगती है, राइट। चलिए, leading to the expulsion of product. अब जब ऐसा होता है कि बेटा जब हमारा सर्विक्स क्या हो, इफेसिमेंट हो जाए कंप्लीटली और कंप्लीटली डायलेशन हो जाए, उसका ओपनिंग हो जाए, तो ऐसे केस में क्या होता है, जो भी एक्सपल्सन प्रोडक्ट का होता है, जैसे हमारा फीटस है, प्लासेंटा है, मेम्ब्रेन है, ठीक है, तो कॉन्सेप्शन के जितने भी जो ये प्रोडक्ट हैं उनको बाहर निकालना क्या कहलाता है बेटा, लेबर कहलाता है। क्लियर है। चलिए, तो एक बार मैं फिर से उसको डिफाइन कर रहा हूँ। लेबर क्या है, लेबर एक प्रकार का यूट्रीन मसल्स में होने वाला रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन है, यानी कि संकुचन और बार बार कोई चीज़ को संकुचित होना, ठीक है, बार बार रिलैक्स होना, संकुचित होना, रिलैक्स होना, तो ऐसे जो है ये प्रोसेस चलती रहती है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है, जो हमारी सर्विक्स होती है वो इफेसिमेंट हो जाती है, मतलब पतली हो जाती है, और डायलेट हो जाती है, यानी कि ओपनिंग हो जाती है, ठीक। और जब ऐसा होता है तो बेटा क्या होता है, जो भी हमारा कॉन्सेप्शन का प्रोडक्ट है वो बाहर निकल आता है, जैसे कि आपका फीटस हो गया, प्लासेंटा हो गया, मेम्ब्रेन हो गया। क्लियर है बच्चा। चलिए चलिए बेटे, अब हम बात करेंगे लेबर की स्टेजेस, ठीक है। तो कितने प्रकार के स्टेजेस होते हैं लेबर में, तो याद रखिएगा यहाँ पे आपको फोर स्टेजेस जो है लेबर के देखने को मिलेंगे। क्लियर है। चलिए, तो सबसे पहले हमारे क्या है, फर्स्ट स्टेज। तो फर्स्ट स्टेज में क्या होता है, सर्वाइकल डायलेशन, ठीक।
Zero to ten centimetre and hundred percent effacement due to contraction. ठीक है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होते रहते हैं, तो इसके फलस्वरूप क्या होता है, जो हमारा सर्विकल का, जो सर्विक्स का डायलेशन होता है, जो ओपनिंग होती है, वो कितनी हो जाती है बेटा, जीरो से लेकर टेन सेंटीमीटर। ठीक है, और वहीं इफेसमेंट की बात करते हैं, थिनिंग कितना पतला हो जाता है, तो याद रखिएगा हंड्रेड परसेंट पतला हो जाए तो इस केस को हम first stage of labour कहते हैं। क्लियर है। वहीं अगर हम बात करते हैं सेकेंड स्टेज की, तो starts when cervix has fully dilated. ठीक है, ये कब होता है बेटा, जब आपका सर्विक्स जो है फुल्ली डायलेटेड हो जाता है। फुल्ली डायलेटेड का मतलब क्या होता है, जब बेटा वो टेन सेंटीमीटर का कंप्लीटली हो जाता है। ठीक, and ends when baby is fully delivered. और कब खत्म होता है, जब आपका बेबी पूरी तरीके से बाहर निकला, डिलीवर्ड हो जाए, ठीक है, तब जो है आपकी सेकेंड स्टेज खत्म हो जाती है। क्लियर है बच्चा। चलिए, वहीं अगर हम बात करते हैं थर्ड स्टेज की, तो starts with full delivery of baby. ठीक है, यानी कि बेबी की डिलीवरी कंप्लीटली हो जाती है और ख़त्म कब होती है, ends with full delivery of the placenta. और जब प्लासेंटा हमारा पूरा बाहर निकल आता है तो आपका थर्ड स्टेज खत्म हो जाता है लेबर। क्लियर है बच्चा। चलिए बात करते हैं फोर्थ स्टेज की, तो two hour after the delivery of the placenta and membrane. ठीक है, अब बेटा फोर्थ स्टेज में क्या होता है कि जब प्लासेंटा और मेम्ब्रेन्स निकल जाता है तो उसके दो घंटे बाद मॉनिटर मदर्स हेल्थ स्टेटस। इसमें क्या करते हैं बेटा, हम मदर की जो हेल्थ कंडीशन होती है, हेल्थ स्टेटस होता है, उसको हम मॉनिटर करेंगे। ठीक है, after birth due to risk of, क्यों बेटा, क्यों हम लोग मॉनिटर करते हैं रेगुलर, क्योंकि उसमें बेटा क्या होता है, मदर को जो है हीमोरेज, ठीक है, यानी कि ब्लीडिंग का हो गया, इन्फेक्शन का, ठीक है, और यूट्रिन एटोनी का ज़्यादा खतरा रहता है, राइट। तो ऐसी कंडीशन हम क्या करेंगे, two of after delivery of placenta and membranes, हम दो घंटे के बाद जो है बेबी को, सॉरी जो हमारी मदर है उसको हम कंटिन्यू उनके हेल्थ के स्टेटस को मॉनिटर करते रहेंगे। ठीक है, क्यों करते हैं, ताकि हमें पता चल सके कि कहीं ब्लीडिंग तो नहीं हो रही है, किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन तो नहीं हुआ है, कोई यूट्रिन एटोनी तो नहीं हुआ है, राइट। चलिए बात करते हैं बेटा हम लोग यूट्रिन एटोनी की। ठीक है, आपने देखा होगा कि यहाँ पे एक टर्म आया है यूट्रिन एटोनी। इसका मतलब क्या होता है, तो याद रखिएगा यूट्रिन एटोनी को हम यूट्रिन टोन के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, जब हमारे यूट्रिन मसल्स कैसी हो जाए बेटा, सॉफ्ट और वीक हो जाए, हमारे जब यूट्रस की जो मसल्स हैं वो कैसी हो जाए बेटा, सॉफ्ट और वीक हो जाए। ठीक है, क्यों ऐसा हो जाता है, याद रखिए जब कॉन्ट्रैक्शन पर्याप्त मात्रा में नहीं होता है तो ऐसी कंडीशन में हमारे जो गर्भाशय की जो पेशियाँ होती हैं वो कैसे हो जाती है बच्चा, सॉफ्ट और वीक हो जाती है। तो याद रखिएगा जब सॉफ्ट और वीक होंगे तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, ब्लीडिंग निश्चित है आपको देखने को मिलेगा। क्लियर है बच्चा। चलिए चलिए बात करते हैं अब हम first stage of labour, जो कि हमारा मेन टॉपिक है। इसमें हम कुछ बात करेंगे फैक्ट्स की, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो आपको इसमें समझना है। ठीक है, तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है लॉन्गेस्ट फेज। ठीक है, duration of average twelve hours of nulliparous, ठीक, and seven point five hours for multiparous. ठीक है, याद रखिएगा जो first stage of labour होती है ये सबसे आपकी लंबी अवधि की स्टेज होगी। ठीक है, वहीं हम बात करते हैं नल्ली पेरस। ठीक है, तो उसमें जो फर्स्ट स्टेज का जो ड्यूरेशन रहेगा वो बेटा कितना रहेगा, ट्वेल्व घंटे, यानी कि बारह घंटे तक जो है ये आपका लेबर की प्रोसेस चलेगी इसमें। वहीं हम बात करते हैं कि बेटा नल्ली पेरस वुमेन क्या होते हैं, तो ऐसी वुमेन जिसने अभी तक बच्चे को जन्म नहीं दिया, कभी भी वो जो है प्रेग्नेंट नहीं हुई है, ठीक है। वहीं अगर हम बात करते हैं मल्टीपेरस की, तो इसकी ड्यूरेशन बेटा यहाँ कितनी होगी, सेवन पॉइंट फाइव आवर्स, यानी कि साढ़े सात घंटा होगी। अब मल्टीपेरस वुमेन क्या होती है, तो ऐसी वुमेन जिन्होंने एक या एक से अधिक बच्चे को, जीवित बच्चे को जन्म दिया है, तो वो हमारी मल्टीपेरस वुमेन हो जाएंगे, राइट। चलिए अगला हमारा पॉइंट है average duration of first stage of labour in primary gravida is ten to fourteen hour. अगर हम बात करते हैं एवरेज ड्यूरेशन की, किसमें बेटा, प्राइमरी ग्रेविडा। प्राइमरी ग्रेविडा का मतलब क्या होता है, ऐसी महिलाएं जो पहली बार प्रेग्नेंट हुई है, तो उसमें अगर हम ड्यूरेशन की बात करते हैं तो टेन टू फोर्टीन आवर तक ये चलती रहती है, ठीक। वहीं हम बात करते हैं average duration of first stage of labour in multi gravida, ठीक है। तो वहीं हम बात करें कि अगर मल्टी ग्रेविडा में तो टोटल ड्यूरेशन लगभग कितना होगा, तो याद रखिएगा सिक्स टू एट आवर तक जो है ये आपकी स्टेज चलती रहेगी। क्लियर है। चलिए इसमें याद रखिएगा तीन फेज होते हैं। सबसे पहला हमारा होता है अर्ली लेबर, जिसको हम लेटेंट फेज के नाम से जानते हैं, दूसरा होता है हमारा एक्टिव, और तीसरा होता है हमारा ट्रांजिशन फेज। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है स्टार्ट्स विद ट्रू लेबर। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, याद रखिएगा ये ट्रू लेबर से स्टार्ट होता है। ट्रू लेबर बेटा क्या होता है, जब महिला को एक्चुअल पेन हो, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पे बेटा क्या है आपको रेगुलर देखने को मिलेंगे। और दूसरी बात है जो कॉन्ट्रैक्शन होते हैं वो काफ़ी एक दूसरे के बिल्कुल करीब होते हैं, यानी कि मान लीजिए कि एक कॉन्ट्रैक्शन हुआ, ठीक, फिर उसके एक मिनट बाद फिर कॉन्ट्रैक्शन, फिर एक मिनट बाद एक कॉन्ट्रैक्शन, तो ऐसे जो है इनके बीच में टाइम जो इंटरवल होता है वो फिक्स रहेगा, ठीक है। और जैसे जैसे कॉन्ट्रैक्शन का ड्यूरेशन हमारा बीतता जाता है वैसे वैसे जो है कॉन्ट्रैक्शन बेटा क्या है समय के साथ में ये स्ट्रांग होते चले जाएंगे। क्लियर है बच्चा। चलिए तो अब हम बात करेंगे फर्स्ट स्टेज, यानी कि विस्तृत रूप से हम ये जो तीनों मैंने अभी आपको फेज बताए थे फर्स्ट स्टेज में, ठीक है, आपका एक लेटेंट हो गया, दूसरा एक्टिव हो गया, तीसरा ट्रांजिशन, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे लेटेंट फेज, जिसको हम अर्ली लेबर के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है बच्चा। चलिए तो इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा, जो हमारा सर्विक्स है बेटा dilate from one to four centimetre, ठीक, और थिन। यहाँ पे जो आपका सर्विकल का जो सर्विक्स है उसकी जो ओपनिंग होती है बेटा यहाँ पे कितने से कितने तक रहेगी, तो एक से लेके चार सेंटीमीटर तक जो है आपको ओपनिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है contractions occur every five to thirty minutes and thirty to forty five second in length, ठीक है बेटा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। जैसे कि मैंने भी आपको बताया था यहाँ कॉन्ट्रैक्शन कैसे होते हैं, रेगुलर होता है, यानी कि जो टाइम इंटरवल होता है, यानी कि दो कॉन्ट्रैक्शन के बीच में जो समय होता है वो कैसा होगा, फिक्स होगा। तो कितना होगा यहाँ पे बेटा, याद रखिएगा फाइव टू थर्टी मिनट, यानी कि एक कॉन्ट्रैक्शन मान लीजिए आपका आया, फिर फाइव मिनट बाद कॉन्ट्रैक्शन आएगा, फिर फाइव मिनट बाद कॉन्ट्रैक्शन आएगा, तो ऐसे जो है ये टाइम ड्यूरेशन चलती रहती है, फिक्स टाइम ड्यूरेशन होगा, ठीक। वही बात करते हैं लेंथ की, यानी कि एक कॉन्ट्रैक्शन की जो लंबाई होगी कितनी देर तक वो संकुचन बना रहेगा, तो याद रखिएगा thirty to forty five second में बना रहेगा। क्लियर है बच्चा? चलिए, यदि वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर किया करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। चलिए अगला हमारा पॉइंट है contraction are less intense compare to other phases and stages, ठीक है। यहाँ पे अगर हम कॉन्ट्रैक्शन की बात करते हैं तो लेस इंटेंस, ठीक है, दूसरे फेज और स्टेजेस की तुलना में, दूसरे फेज से मतलब बेटा यहाँ पे क्या है हमारा एक्टिव और ट्रांजिशन फेज, ठीक है। ये तो हमारे फर्स्ट स्टेज का हो गया। दूसरी जो स्टेजेस हैं जैसे सेकंड स्टेज हो गया, थर्ड स्टेज हो गया और फोर्थ स्टेज हो गया, तो इनकी तुलना में अगर हम कॉन्ट्रैक्शन की बेटा यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे आपको कम तीव्रता की जो कॉन्ट्रैक्शन है वो देखने को मिलेगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट पॉइंट है the phase last approximately nine hours in nullipara and five hours in a multipara. जैसे कि मैंने भी आपको बताया हुआ था कि इस फेज की जो ड्यूरेशन होती है नल्लीपेरा में लगभग आपको नाइन आवर्स के देखने को मिलेगी, वहीं मल्टीपेरा में जो है बेटा कहाँ पे आ, कितना ड्यूरेशन मिलेगा देखने को आपको फाइव आवर्स के आ, देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए लॉन्गेस्ट ऑफ द फेज, ठीक है, जैसे कि मैंने भी आपको बताया था specially first time of mother that is the primary gravida, ठीक है, is greater than twenty hours, यानी कि वहीं हम बात करते हैं प्राइमरी ग्रेविडा, प्राइमरी ग्रेविडा महिला, यानी जो पहली बार प्रेग्नेंट महिला हुई है तो उसमें अगर हम ड्यूरेशन की बात करते हैं तो ट्वेंटी आवर्स से कहीं ज़्यादा समय लग जाता है, ठीक है, इस स्टेज को कंप्लीट होने में। वहीं मल्टीपेरा की बात करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे जो है आपको फोर्टीन आवर्स से कम समय जो है देखने को मिलेगा स्टेज का, राइट। चलिए अगला हमारा पॉइंट है women will be talking excited and nervous. यहाँ पे जो हमारी महिला हो गई इस स्टेज में, ठीक है, टॉकेबल होगी, यानी वो बात करने योग्य होगी, काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होती है, नर्वस भी हो जाती है, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है ए वुमेन एट होम, यदि महिला का जो first stage of labour है अगर वो घर पे हो रहा है तो should monitor contraction duration and intensity, ठीक है। तब क्या करना बेटा हमें महिला के लेबर का कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन देखना है, उसके ड्यूरेशन देखनी है, इंटेंसिटी देखनी है, यानी कि कितनी अवधि के बाद में एक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, उसकी तीव्रता देखनी है, ठीक है, यानी कि वो कितना स्ट्रांग है, ये चीज़ हमें देखनी है। Try to stay comfortable at home, ठीक है, उसको होम घर पे जो है कंफर्टेबल पोजीशन में रखें, ठीक है, अनटिल वाटर ब्रेक्स और enter active phase of labour. कब तक बेटा हम उसको कंफर्टेबल स्टेज में रखेंगे महिला को, या उसको हम इंकरेज करेंगे जब तक कि वाटर ब्रेकिंग ना हो जाए, ठीक है, यानी कि पानी जो है बाहर ना निकले, ठीक है। या इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जब तक आपका active phase of labour जो है स्टार्ट ना हो जाए तब तक जो है महिला को उसको आरामदायक कंफर्टेबल पोजीशन में इंकरेज करेंगे कि महिला जो है कंफर्टेबल रहे, ठीक है, और उसके कॉन्ट्रैक्शन के ड्यूरेशन, इंटेंसिटी, इन सबको जो है हम लोग रेगुलर रूप से मॉनिटर करते रहेंगे। क्लियर है बच्चा? चलिए बात करते हैं फेज़ टू की, जो कि हमारा एक्टिव लेबर होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको जो सर्विकल का डायलेशन है बहुत तेज़ी से देखने को मिलेगा, मोर रैपिडली मिलेगा, ठीक है। चार से सेवन सेंटीमीटर अब जो है यहाँ पे आपको ओपनिंग देखने को मिलेगी सर्विक्स से, ठीक है। क्लियर है बच्चा? और कैसे हो जाएगी, थिन होगी। अगला पॉइंट है कॉन्ट्रैक्शन ग्रो स्ट्रॉन्गर्स। यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्शन होगा काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होने लग जाएंगे, lasting forty to second, sixty seconds every three to five minute, यानी कि जो ड्यूरेशन होगी बेटा चालीस सेकेंड, फोर्टी टू सिक्सटी सेकेंड जो है आपको ड्यूरेशन देखने को मिलेगा। और जो ये प्रत्येक कॉन्ट्रैक्शन के बीच में जो टाइम पीरियड होता है बेटा वो कितना होगा, थ्री टू फाइव मिनट, यानी कि एक कॉन्ट्रैक्शन होगा, फिर तीन मिनट बाद कॉन्ट्रैक्शन होगा, फिर तीन मिनट बाद कॉन्ट्रैक्शन होगा, ऐसे, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है this phase last approximately six hours in nullipara. अगर हम एक्टिव फेज की बात करते हैं तो बेटा नल्ली पेरा में इसकी जो ड्यूरेशन होगी आपके एक्टिव फेज की वो सिक्स आवर्स रहेगा, ठीक है। वहीं फोर आवर्स जो है आपको मल्टी पेरा में देखने को मिलेगा। क्लियर है बच्चा? चलिए नेक्स्ट है सो इंक्रीज्ड वेजाइनल सिक्रेशन। यहाँ पे जो है आपको वेजाइनल सिक्रेशन देखने को मिलेगा काफ़ी ज़्यादा, ठीक। And perhaps spontaneous rupture of the membranes and may occur during this time. और इसी फेस में जो है आपको आ, जो मेम्ब्रेन होती है वो स्वतः ही जो है यहाँ पे अपने आप जो है रप्चर हो जाती है, ठीक है, ये हो सकता है इस केस में, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है इन प्राइमरी ग्रेविडा मदर्स, ठीक, dilation occur at rate of one centimetre per hour. वही बच्चा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बात करते हैं हम लोग प्राइमरी ग्रेविडा में, तो जो सर्विक्स की जो ओपनिंग होती है वो कौन से रेट से होती है, कौन से दर से होती है, ठीक है। तो याद रखिएगा एक घंटे में एक सेंटीमीटर जो है ओपनिंग होगी सर्विक्स से, किसमें बेटा, प्राइमरी ग्रेविडा, ठीक। वहीं बात करते हैं हम लोग मल्टी ग्रेविडा मदर में, ठीक है। तो इसका जो डायलेशन का जो रेट होगा बेटा वो कितना होगा, एक घंटे में 1.5 सेंटीमीटर जो है इसकी ओपनिंग होगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है last about four to eight hours, और ये जो फेज़ है वो चार से आठ घंटे तक आपकी फेज़ चलेगी, ठीक। इफ़ वुमेन एट होम, यदि ये स्टेज जो है आपके घर पे हो रही है, महिला घर पे है, ठीक है, तो time to go to the hospital, और ऐसे जब मैं ऐसे टाइम पे बेटा क्या है हमें हॉस्पिटल को जो है तुरंत रेफर करना चाहिए या महिला को वहाँ पे ले जाना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट है mother will be serious, anxious and in pain. ऐसी कंडीशन में जो हमारी महिला होगी काफ़ी ज़्यादा सीरियस होगी, चिंतित होगी और उसको काफ़ी ज़्यादा दर्द होगा। क्लियर है? चलिए बेटा बात करते हैं हम लोग फेज़ थ्री की, ट्रांजिशन फेज जिसको हम कहते हैं। तो this phase will lead into stage second, ठीक, where the baby will be delivered. ठीक है बेटा, जो ट्रांजिशन स्टेज होती है ये बेटा कब तक चलती रहेगी, जब तक कि आपका सेकेंड स्टेज ना आ जाए। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट है cervix dilate to eight to ten centimetre and thins. यहाँ पे जो सर्विक्स का डायलेशन होगा आपको कितना देखने को मिलेगा, आठ से दस सेंटीमीटर जो है सर्विक्स का डायलेशन देखने को मिलेगा, थिनिंग हो जाएगी हमारे यहाँ पे। ठीक, shortest phase but most intense and painful. याद रखिएगा जो ट्रांजिशन फेज होती है जो सबसे छोटी फेज होती है, लेकिन और लेकिन याद रखिएगा काफ़ी तीव्र होता है और दर्द भरा होता है, राइट। चलिए वहीं ड्यूरेशन की बात करते हैं तो last thirty minute to two hour, ठीक है, यानी कि अंतिम तीस मिनट से लेकर दो घंटे तक जो है आपका ट्रांजिशन फेज हो सकता है। ठीक, the average length of the transition phase in two hours in primary gravida. वहीं अगर हम बात करते हैं एवरेज ड्यूरेशन की या एवरेज लेंथ की अगर हम बात करें तो ये दो घंटे तक जो है प्राइमरी ग्रेविडा में चलता है और मल्टीपेरा में बेटा कितना चलेगा, वन आवर तक चलेगा। क्लियर है। चल नेक्स्ट पॉइंट है contractions will be very intense and long. ठीक है, यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्शन होगा बेटा कैसा होगा, काफ़ी ज़्यादा तीव्र होगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा तीव्र होगा और काफ़ी लंबे समय तक चलेगा। क्लियर है। Back to back contraction, back to back का मतलब क्या है, एक के बाद एक के बाद एक, ठीक है, यानी कि sixty to ninety second length every two to thirty two to three minute. ठीक है, कहना क्या चाहता है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक कॉन्ट्रैक्शन चला, उसका ड्यूरेशन कितना होगा बेटा, मान लीजिए सिक्सटी सेकंड, ठीक है, कितना हो गया, सिक्सटी सेकेंड हो गया। फिर दो मिनट बाद फिर सिक्सटी सेकेंड का आया, फिर दो मिनट बाद सिक्सटी सेकेंड का आया। ये क्या होता है बेटा, बैक टू बैक कॉन्ट्रैक्शन इसको हम कहते हैं। क्लियर है बच्चा। चलिए चलिए अगला हमारा पॉइंट है mother will be concentrating, irritated, pain, nauseous, shivering. ठीक है, यहाँ पे जो है बेटा हमारे मदर काफ़ी ज़्यादा कंसनट्रेटेड होगी, ठीक है, याद रखिएगा, इरिटेटेड होगी, बहुत चिड़चिड़ी हो जाएगी यहाँ पे मदर हमारी, ठीक, उसको काफ़ी ज़्यादा पेन होगा, ठीक है, नॉसियस, काफ़ी ज़्यादा उसको कपकपी महसूस होगी, ठंडी लगेगी, ठीक है। चलिए अगला हमारा पॉइंट है by the end of this stage both full dilation and complete cervical effacement have occurred. यानी कि इस स्टेज के लास्ट तक आते आते जो है बेटा हमारी सर्विक्स फुल्ली डायलेटेड हो जाती है, यानी कि फुल्ली ओपनिंग हो जाती है और कितना हो जाता है, टेन सेंटीमीटर हो जाता है और कंप्लीटली आपको यहाँ पे इफेसमेंट देखने को मिलेगा। इफेसमेंट का मतलब बेटा क्या है, थिनिंग, यानी कि हंड्रेड परसेंट जो हमारी सर्विक्स कैसी हो जाएगी, थिन हो जाएगी। क्लियर है बच्चा। चलिए आशा करता हूँ कि टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। टॉपिक कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे first stage of labour का किस प्रकार मैनेजमेंट करेंगे, तो वो वीडियो जरूर देखिएगा। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye, thank you so much.